नमस्कर दोस्तों स्वागा थे आपका फार्मारॉप्स के यूट्यूब एज़िक इसने जनल में आज के वीडियो लेक्चर में हम डेटेल में स्टेडी करने वाले हैं वीरिया को बढ़ाने वाली दवायों के बारे में तो प्राफ्लिम क्या होता है कि पूरूसों के आँधर कई बार जो सिमेन होता है वो काफी पतला हो जाता है या फिर उसके अंदर जो sperm count होते है वह काफी कम हो जाते है तो ये conditions को ठीक कने के लिए जो दवाया यूजज होती है अलग-अलग जो तरीके यूज होते हैं उसके बारे में हम आज के वीडियो लेक्चर के अंदर जानेंगे और यह जो बिमारी है कि जिसको हम Oligospermia कहते हैं उसके बारे में भी समझते हैं आज के लेक्चर में और सीखते हैं कि कैसे यह condition को ठीक किया जा सकता है तो ऐसे ही समझो कि आपको बहुत सरी दिवायों के बारे में जानना है बीमारीों के बारे में जानना है तो आप यह medicine course को जोइन कर सकते हैं फार्मा रोक्स के बार तो यह course जोइन करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते हैं या फिर हमारी mobile application को download कर सकते हैं लिंक आपको description box में मिल जाएगी तो अब आते हैं topic पे और समझते हैं oligospermia के बारे में तो यह ऐसे medical condition है कि जिसके अंदर low sperm count देखने को मिलते हैं कि पूरुसों के अंदर जो उनका sperm count होता है वो 15 million से कम हो जाता है कि समझो कि एक ml जो sample होता है समझो सीमेन का तो उसके अंदर समझो कि 15 million या फिर उससे भी कम जितने sperm से तो उसको हम कहते है oligospermia के condition कि जिसको oligosusermia भी कहा जाता है तो specially क्या होता है कि जो वीरिय होता है जो सीमेन होता है उसकी viscosity कम हो जाता है मलें कि वो काफी पतला हो जाता है या फिर उसके अंदर जो sperms होते हैं, उनकी मात्रा जो ही वो काफी ज़्यादा कम हो ज़्यादा है, कि जिसको वीरिये की कमी भी कही बार का आज़ाता है तो यहाँ पे जो आप सेंपल देख रहे हैं कि जो सीमेन होता है, वो कही बार प्रापर विसकू सीटी में होना चाहिए वो गाडा होना चाहिए, पर कई बार वो काफे पतला हो जाता है, या बेख सकते कि पानी जैसा कई बार वो पतला हो जाता है, तो उसको proper गाडा बनाने के लिए जो दवा पर कई बार देखने को मिलता है कि some जो 15 million या फिर उससे ज्यादा sperm से 1 ml के अंदर तो उसको हम normal कहते हैं फिर mild oligospermia तब कहा जाएगा कि sperm count जो है वो 5 से लेकर 14 millions जितने हैं 1 ml के अंदर फिर उससे भी ज़्यादा condition दीरी-दीरे खराब होते हैं जिसको moderate condition कहते हैं कि उस condition में sperm count 1 से लेकर 5 millions होता है पर ml के अंदर और severe oligospermia मलब के ऐसी condition कि जब आपके sperm count 1 million से भी कम है 1 ml जितने आपके semen sample के अंदर तो उसमें mainly होता क्या है कि आप आप एक analysis देख सकते है semen analysis कि sperm count इतना होना चाहिए 15 million या फिर उससे ज़्यादा होना चाहिए 1 ml के अंदर जो sperm की total motility होती है 40% या फिर उससे ज़्यादा होनी चाहिए और जो progressive motility है वो आपके report के अंदर 32% या फिर उससे ज़्यादा होनी चाहिए तो उसको आप नॉर्मल मानते है पर उससे जब भी ये values कम होती जाती है तो वो oligospermia जहें वो कहा जाता है because sperm की morphology भी अच्छी होना जरूरी है as well as उसकी motility भी proper होना जरूरी है आप या आप देख सकते कि ये वाला जो sperm में वो काफी normal है उसके compare में ये बाजू में जो sperm में आप देखो तो वो abnormal है फिर जो motility होती है या फिर उसकी जो progression होती है वो proper एक direction में होनी चाहिए जबकि ये वाले side में आप देख रहे है कि उसकी जो abnormal motility जो देखने को मिलती है फिर ये होने के reasons क्या है वो समझ लेते हैं तो कुछ reasons ये है कि कोई बीमारी के करण ये problem हो सकता है genetics भी होता है कई बार infections समझे कि आपको हुआ है specially कि आपके reproductive system के related कोई आपको body में infections हुआ है तो भी ये problem हो सकता है hormones के कमी है specially जो testosterone related जो problem है आपके सरीर के अंदर तो भी ये problem हो सकता है फिर obstructions हुआ है blockage हो गया है तो उसके करण भी ये problem हो सकता है environmental toxin से फिर कई बार गर्मी और जो drugs होते है कुछ दवाईया भी असर करते जैसे की और testosterone के overdose के करण भी ये problem हो सकता है methadon के करण nitrofurentoin है, lamotrizin clomipramine है peroxetine, prednisone, methotrixet phenasteride and serolumis जैसे दवाईया समझे कि कोई लंबे समय तक लेता है तो उसके करण भी उसके sperm count जो वो कम हो सकते है उसके लाव ये दूसरे कुछ reasons है जैसे कि कोई समझे के smoking करता है तो उसके करण भी ये problem हो सकता है कि sperm counts कम हो जाते है sperm की quality जो होती है वो भी दिरे-दिरे कम होने लगती है फिर टॉबे को consumption करता है कोई alcohol beverages लेता है addictive drugs का consume करता है unhealthy diet है आपकी और खास आपकी निंद पूरी नहीं होती या फिर आप बहुत कम निंद लेते हैं और साथ वसाथ आपके life के अंदर stress है तो यह सभी जो factor से वो combine होके responsible बनते है oligospermia के लिए कि जो specially हम कहते हैं कि वीरिया के quality, quantity दोनुजे वो खराब हो जादी है तो उसके लिए ilaj क्या है तो सभी तरह के medicine system में उसके बहुत अच्छी ilaj दे गया है जैसे कि आयर्विदिके, omepid, union, anopid, सभी में उसका treatment जो अच्छे से हो जादा है तो आप समझते हैं कुछ दवायों के बारे में कि जो responsible है कि आप use कर सकते हैं कि जिससे आपका ये problem स्वाल हो सकता है तो आयर्विदिक के हम दर हम देखे तो अस्वगंदा एक काफी अच्छा option बनता है सतावरी है, गोकसूरा है, सफेद मुसली कभी काक्छू करके medicine आदी है, Amla की जो है तो इनके combination वारे बहुत सारे marketed formulations जो है आपको मिल जादे, तो उसके कुछ samples हम देखते हैं, तो हीमालिया drug company जो है वो spimen करके formulations बना दी है तो वो भी आप use कर सकते कर आपको इस तरह का problem है दूसरा option बनता है, हमालिया का गोकसूरा करके product आती है तीसरा option आप देखो तो tentax ford करके ये जो tablet आती है कि ये problem को जो वो solve कर दी है, और चौथा option देखे हमालिया में ही तो, वो है confido tablets, तो ये medications जो आप proper medical super reason के अंदर जो वो ले सकते हैं उसके अलावा, चरग जो है आयरविदिक फाउ कंपनी, तो उसका भी एक product आप यहाँ पे आप देख सकते हैं एडिस दुआ करके, तो ये भी आप use कर सकते के अपको ये problem है उसके रावा, उसके एक भी ingredients हम देके तो आमला की है अस्वगंदा है, सतावरी है एंड कपी का चूँ उसके अंदर जो है वो present है, कि जो specially sperm count को ingress करने के लिए काफी मदद करता है, वीरिये समझे के पतला हो गया है तो उसको गाड़ा बनाने के लिए ये दवाई जो है काफी useful सा भी तो दिया है उसके अलावा जो बाईदनात है उसका भी विरिये सोधन वटी जो यूज़ होती है तो ये भी same result आपको देता है फिर बाईदनात का दूसरा एक product है सुक्र मात्रो का वटी करके है या फिर जो मुसली पाग उसका आता है उसका भी seven जो यह आप कर सकते कर आपको इस तरह सा problem है उसके अलावा सिलाजित भी काफी powerful product है इसके अंदर कि जो डाबर बनाती है कि डाबर का यह सिलाजित gold करके product है वो भी यह यह problem को solve कर सकती है उसके अलावा जो पतंजली में भी मुसली पाग available है उसका सिलाजित रसाइन वटी भी आती है तो वो भी आप prefer कर सकते है फिर homeopathy में हम option देखे तो sterlin M करके यह आप एक product आप देख सकते है यह वाला कि homeopathy medicine sterlin M करके है तो यह जी use किये जा सकती है कि अगर low sperm count का problem है वीरिये काफी पतला हो गया है फिर younani medicines में हम देखे तो हर दर्द जो है उसका एक product आप देख सकते है लबूब कबीर करके यह product है तो यह भी काफी helpful साभित होता है अगर यह आपको suit नहीं होता तो दुसरा option बनता है माजून सुपारी पाक करके यह आप एक product है और इसके भी option में तीसरा option बनता है कि कुर्स जिरियान करके यह जो product है तो यह यूनानी medicines के option बन जाते है आपके लिए sperm counts को बढ़ाने के लिए फिर अब बात करते हैं अलोपेथिक दवयों के बारे में कि आप समझों कि herbal या फिर आयुवेथिक या फिर फोमियोपेथि में से कोई medications आप ले रहे पर साथ में आप जो है वो अलोपेथिक medications या फिर उसके जो nutraceuticals से वो भी आप लूज कर सकते हैं जैसे कि या आप एक 40-sure M करके जो आप product देख रहे हैं तो उसके इंदर आप content देखो तो co-enzyme Q10 करके एक खास ingredient है फिर L-carnitine करके है zinc है, lycopene है तो ये सब ingredients क्या करते हैं कि आपके जो sporms की motility बढ़ाने में मदद करते हैं sperm count increase करने में मदद करते हैं और जो वीरिया की जो गाड़ापन जो होता है उसको अच्छे से बना inner cream है जो आपको मदद करते हैं फिर defrag करके भी tablet आती है उसके भी आप ingredients देखो तो काफी similar है, same है तो ये भी आपके लिए काफी useful सा भी दोता है और तीसरा option बनता है यहाँ पे Mac Q10 Plus करके जो powder आता है उसका कि आगे जो हमने दो options देखे तो ये टाबलेट से कि फर्टी सोरेम भी टाबलेट है defrag भी टाबलेट है पर यहाँ पे ये जो है वो powder आता है कि ये 10 ग्रम का जो सजेट होता है उसको आपको पानी में डालना होता है और उसको अच्छे से mix करके directly पीना होता है कि जैसे आप glucose powder mix करके पीते उसी तरह से सेम ये powder का जो है powder को पानी में डाल के जो है वो पीना होता है और इन सभी से भी समझे कि फरक ना पढ़ रहा हो तो एक आखरी option रहता है कि वो है क्लोमीफिन के tablets रहते हैं कि जो आप proper आपके doctor को consult करने के बाद या फिर आपके pharma assist के सला के according to आप ये medications को ले सकते हैं तो ऐसे समझे कि आपको detail में सिखना है बहुत सारी दवयों के बारे में आप medicine course को जोईन कर सकते हैं pharma rocks के अब उपर तो ये course जोईन करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते हैं या फिर हमारे mobile application को download कर सकते हैं link आपको description box में मिल जाएगी so good luck and all the best